अलवर शहर में इन दिनों यातायात पुलिस की बड़ी लापरवाही देखी जा रही है शहर में दिन में हैवी वीकल्स पर नो एंट्री होने के बावजू धडले से ट्रक में चुराहे से यातायात पुलिस की नाक के नीचे से निकलते हैं लेकिन पुलिस कर्मी जान बूज कर अंदेखा कर रहे है मतलब साफ है कि ट्रांस्पोर्टर ने व्यवस्था बैठा रखी है जिसके चलते इन्हें कोई रोकने की हिमाकत नहीं कर सकता अलवर के मुखे चुराहा बिजली घर पर अकसर ट्रकों को आते जाते देखा जा सकता है वो भी दिन के समय जब हैवी वीकल्स पर नो एंट्री है इससे न सिर्फ यातायात का दबाव बढ़ता है साथ ही दुरगटनाओं का भी अंदेशा बना रहता है लेकिन यातायात पुलिसी लापरवाही कहें या मिले भगत ये जान लेवा ट्रकों को इस तरह शेहर में दिन में नो एंट्री के समय आने से कभी भी कोई बड़ी दुरगटना का कारण बन सकते हैं और आप शेटिंग को आने देते हैं तो यह इनकी कोई आप सी सेटिंग होती है तब आने देते हैं और और कोई दूसरी गाड़ी हो तो उसको थो फटापट चालान काड़ देते हैं यह पूरे हैं में चल रहा है इस दुरान नो एंट्री में खड़े एक ट्रक ड्राइवर से जब पूछा गया कि आपको पुलिस कर्मी नहीं रोकते क्या तो उन्होंने अपना चेहरा छुपाते हुए कुछ भी बोलने से मना कर दिया उदर बिजलीगर चुड़ाय पर बनी चोकी पर बैठे यातयात पुलिस कर्मी ने मीडिया की टीम को देखकर एक ट्रक का चलान भी बनाया और उनका कहना था कि नो एंट्री में आए विकल्स के चलान काटे जाते हैं जबकि यह सब मीडिया को दिखावे के लिए हुआ अन्य था यहाँ दिन भर ट्रकों की आवाजाही हमेशा देखी जा सकती है पूरे शहर का तो मुझे इस बारे पता नहीं मेरे चोराय का मुझे पता है कि एक पूर नहीं जाने देता हूं में यहां से अब आपने चलान का अब मैंने चलान इसका काट दिया नुएंटरी का और इसको चालान दे रहे हैं